हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तौफीक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Lakshya Studios. तो आज इस Adobe Illustrator की क्लास में हम देखेंगे कि Transparency Mask क्या option है और उसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है। तो ऑलरेडी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने दो Images और उसके नीचे कुछ टेक्स्ट लिखा है। यहाँ पे थोड़ा सा आपको डिफरेंस दिखेगा। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये जो नीचे है, इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ मैं, यहाँ पे ये टेक्स्ट को नीचे करता हूँ, ये देखिए ये जो इमेज है वो बैकग्राउंड के अंदर मर्ज हो रही है ऐसे लग रहा है, लेकिन अगर आप इस इमेज को देखेंगे तो ये सिंपल शार्प यहाँ पे एंडिंग है इमेज का। तो इसी को Transparency Mask का यूज़ करके किया गया, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है डिज़ाइनिंग में Adobe Illustrator में। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड को ग्रे कलर दिया है, ये देखिए डिलीट करके दिखाता हूँ आपको। तो चाहे तो आप वाइट रख सकते हो, मैं ग्रे रखता हूँ यहाँ पे, और इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और इसी को कॉपी करके या इंपोर्ट करके आप ला सकते हो। देखिए फाइल में जाके प्लेस जहाँ से आपको चाहिए, जो इमेज चाहिए वो आप ला सकते हो। तो मैं यहाँ से ये ये सी इमेज लाता हूँ, इसको एम्बेड पे क्लिक करता हूँ और देखिए ये इसकी हाइट में रखने की कोशिश करता हूँ तो लगभग उसी साइज़ की है, और इसको पीछे लेके जाता हूँ, control square bracket control shift करके थोड़ा सा एक बार अप। तो ये देखिए टेक्स्ट इसके ऊपर आ गया, यहाँ पे भी आपको दिख रहा है। तो थोड़ा सा रीडेबल नहीं है, यहाँ पे आप देख सकते हो टेक्स्ट। तो मुझे ऐसे दिखाना है कि मर्ज हो रहा है बैकग्राउंड में, तो सिंपल टेक्निक है। ये देखिए यहाँ पे इसका जो साइज़ है उसके साइज़ का मैं एक रेक्टेंगल ड्रॉ करता हूँ। ये रेक्टेंगल मैंने ड्रॉ किया, उसके ऊपर मैंने ड्रॉ किया और उसको मैं ये देखिए ग्रेडियंट देता हूँ। अभी देखिए जैसे फोटोशॉप में है, फोटोशॉप अगर आपने यूज़ नहीं भी किया है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो वो मास्किंग क्या होता है, देखिए जब आप ब्लैक कलर देते हो तो लेयर हाइड हो जाता है ब्लैक कलर मास्किंग में, और वाइट कलर तो लेयर विजिबल हो जाता है। तो ये सिंपल याद रखिएगा, ब्लैक कलर से हाइड, वाइट कलर से विजिबल होता है। तो यहाँ पे अभी मुझे ब्लैक कलर ऊपर नीचे चाहिए और वाइट कलर ऊपर चाहिए, तो इसका एंगल हम चेंज करते हैं, ऐसे ही चाहिए मुझे। तो वाइट कलर पे विजिबल होगा, ब्लैक कलर पे इनविजिबल। और हम यूज़ करेंगे, ये देखिए यहाँ पे ग्रेडियंट टूल का बाद में यूज़ करेंगे, तो ये ग्रेडियंट टूल का थोड़ा सा यूज़ करके मैं इसको नीचे लेके आता हूँ तो पूरा वाइट हो जाएगा और ये ब्लैक थोड़ा सा ऊपर, और ये सेंटर पॉइंट को हम चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरह से। अभी यहाँ पे हमें क्या करना है, ये देखिए ये दोनों ऑब्जेक्ट्स को हमें सिलेक्ट करना है, जो पीछे है और इसको इसको थोड़ा सा मैं साइड में लेता हूँ इसको, और ये देखिए दोनों सिलेक्ट हो गए।
उसके बाद हमें जाना है ट्रांसपेरेंसी पैनल में। अगर यहाँ पे नहीं है तो विंडो में जाके आप शुरू कर सकते हो, ऑन कर सकते हो इसको। और ये दोनों अभी सिलेक्टेड है, याद रखिएगा। वापस एक बार ये देखिए, ये क्लिक किया और जो इमेज है ये वाली जो पीछे, इसको सिलेक्ट किया और मेक मास्क करना, ओपेसिटी हंड्रेड रखनी है। तो ये देखिए अभी ये थोड़ा सा यहाँ पे हाइड हो गया, लेकिन मुझे ये लिंक ऑफ कर देता हूँ मैं, क्योंकि दोनों अभी एक साथ मूव होंगे। देखिए अंडू करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके इसको मैं मूव करता हूँ, सिर्फ जो शेप था उसको एग्जैक्टली जो इमेज की लेंथ थी या अलाइनमेंट थी उस पर मैंने लेके आया। उसके बाद वापस मैं चेंज कर सकता हूँ, देखिए ग्रेडियंट टूल का यूज़ करके। ये अभी याद रखिए नीचे ब्लैक कलर है इसलिए हाइड हो रहा है। देखिए इसको अगर मैं ऊपर लेके जाऊँ तो ये हाइड होगा, ईजी है। और इसको अगर मैं, और ऊपर तो व्हाइट कलर है, व्हाइट कलर में विजिबल होगा। और याद रखिएगा ब्लैक कलर जो है पूरा प्योर ब्लैक होना चाहिए। डबल क्लिक करके देखिए ये नीचे जो होता है ये वाला पूरा प्योर यहाँ पे ब्लैक कलर होता है, ये याद रखिएगा। नहीं तो अगर ग्रे आपने दिया तो थोड़ा सा सेमी ट्रांसपेरेंट हो जाएगा वो, इसका आप ख्याल रखिएगा। तो ये देखिए आपके हिसाब से आप रख सकते हो कितना आपको चाहिए। ये देखिए ग्रेजुअली अगर चाहिए तो इसको चेंज करके देख सकते हो। और इसको ये देखिए थोड़ा सा यहाँ पे लेके जाता हूँ और बाहर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हो डिफरेंस। माफ़ कीजिएगा। अभी देखिए इसको पहले यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा, इसके बाद ही जो बाकी के option है वो वर्क करेंगे। देखिए इसको साइड में लेके जाता हूँ, इसको भी साइड में लेके जाता हूँ, तो डिफरेंस आप देख सकते हो कि ये यहाँ पे जो है ग्रेजुअली ट्रांसपेरेंट हो रहा है क्योंकि हमने वो Transparency Mask का यूज़ किया और यहाँ पे हमने यूज़ नहीं किया तो ये शार्प यहाँ पे एंड हो रहा है, पूरा पूरी जो इमेज है दिख रही है। और इसमें अगर आपको वेरिएशन देना है, जैसे मैंने बोला, इसको आप क्लिक करके देखिए चेंज कर सकते हो। ये सिर्फ क्या हो रहा है, मास्क चेंज हो रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे क्लिक किया। इसको लिंक कैंसिल करके भी आप यूज़ कर सकते हो। अभी लिंक ऑन है, लिंक कैंसिल किया तो क्या होगा, सिर्फ इमेज या जो मास्क है वो मूव होगा, इतना याद रखिएगा। इसको मैं वापस ऑन करता हूँ तो ये देखिए दोनों एक साथ अभी मूव होंगे, दोनों एक साथ मूव हो गए। तो कुछ इस तरह से यूज़ कर सकते हो और बहुत ज़्यादा यूज़ होता है इसका Illustrator में। जब भी आपको ऐसी कोई magazine design, brochure, pamphlet design में जहाँ पे भी इमेज और टेक्स्ट या मल्टीपल Images का आपको यूज़ करना है, ऐसे नहीं कि टेक्स्ट के वक्त ही ऐसा यूज़ किया जाता है, मल्टीपल Images जिनको लीनियर ट्रांसपेरेंसी देनी है हमें, क्योंकि यहाँ पे एक जगह पे ट्रांसपेरेंसी नहीं है, दूसरी जगह पे है, यहाँ पे पूरा ओपेक है, तो इसका आप यूज़ कर सकते हो। और ऐसा नहीं कि सिर्फ Images पे यूज़ कर सकते हो आप, आप ऑब्जेक्ट पे भी यूज़ कर सकते हो। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखते हैं, तो यहाँ पे मैं एक शेप क्रिएट करता हूँ, इसको सिंपल सॉलिड कलर दे देता हूँ। देखिए सॉलिड कलर यहाँ पे दिया और इसको भी मुझे लीनियर ट्रांसपेरेंसी देनी है, मतलब एक साइड में ट्रांसपेरेंट एक साइड में ओपेक रखना है मुझे। तो सेम है, इसको ही मैं क्या करता हूँ, इसको ही कॉपी करता हूँ, ये देखिए, और इसको ग्रेडियंट दे देता हूँ। ये ब्लैक एंड वाइट दे दिया, इसका वापस माइनस नाइन्टी क्योंकि मुझे वाइट ऊपर और ये नीचे चाहिए। और इसको हल्का सा इसके ऊपर रखता हूँ क्योंकि मुझे सिलेक्ट करने करना पॉसिबल होना चाहिए, इसलिए थोड़ा सा रख रहा हूँ इसके ऊपर। और इसको सिलेक्ट करता हूँ शिफ्ट की प्रेस करके दोनों सिलेक्ट किया। अभी देखिए मेक मास्क, तो अभी ये आधा ही हो गया। तो इसके ऊपर क्लिक करके इसको देखो यहाँ पे मैं डिस्प्लेस करता हूँ इसको, ये मैं एरो की से कर रहा हूँ, ये देखिए। और इसके बाद यहाँ पे ये लॉक करता हूँ तो दोनों मूव हो गए अभी। तो आप देख सकते हो, ये देखिए। और यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूँगा इस पे तो वापस ग्रेडियंट टूल पे जाके मैं चेंज कर सकता हूँ, ये देखिए वेरिएशन चेंज कर सकता हूँ। नीचे से ब्लैक है इसलिए ये, ये देख सकते हैं आप, ये पूरा हाइड हो रहा है देखिए। तो ये ऐसे दिखेगा कुछ। और इसकी मैं कॉपी लेता हूँ, ये ऑल्ट प्रेस करके। अभी देखिए दोनों को सिलेक्ट करना पड़ेगा, ये कॉपी लिया मैंने और इसमें मैं क्या करता हूँ, इसको रिलीज़ करता हूँ और ये डिलीट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो, इसको जूम करता हूँ मैं Z और यहाँ पे जूम, तो आप देख सकते हैं कि ये देखिए ये ओरिजिनल था शेप और इसको हमने Transparency Mask का यूज़ करके लीनियर ट्रांसपेरेंसी, मतलब जो इसका आधा पोर्शन था, थोड़ा सा पोर्शन इसको ट्रांसपेरेंट किया। और ऐसे नहीं कि एकदम से ओपेक हो रहा है, ग्रेजुअली ये विजिबल हो रहा है, ओपेक हो रहा है। तो ये बहुत ही यूजफुल है, आपने बहुत सारे डिज़ाइंस में देखा भी होगा ये। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये ज़रूर आप ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही यूज़फुल ये option है और प्रॉपर्टी है Transparency Mask. और भी मास्किंग है जो वन बाय वन हम देखेंगे। तो ये आशा करता हूँ कि ये आपको यूज़फुल लगा होगा ये जो ट्यूटोरियल था। तो अगर यूज़फुल लगा तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see you when I see you.